Hey guys, welcome back to Chill medicos. तो यार आज अपना जो टॉपिक होने वाला है वो अपना होने वाला है juxtaglomerular apparatus, ठीक है, जिसे अपन JG Apparatus भी बोलते हैं, ठीक है। और यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको सारी बायोकेमिस्ट्री तो पढ़ा ही चुका हूँ, लेकिन अब साथ में physiology भी स्टार्ट करवा दी है मैंने, ठीक है। और अपनी चल रही है अभी करंटली renal physiology, तो renal physiology की सीरीज़ सारी ख़त्म करके अपन दूसरी सीरीज़ स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और जो नोट्स वगैरह हैं सारे नोट्स मैं अपने telegram channel पर अपलोड करता हूँ, तो आप वहाँ जाकर ले सकते हो। इसकी लिंक वगैरह आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलो यार स्टार्ट स्टार्ट करते हैं अपना आज का JG Apparatus, ठीक है। तो JG Apparatus क्या होता है? क्या होता है? Specialised organ situated near the glomerular, ठीक है, ऑफ ईच नेफ्रॉन। जो ग्लोमो ग्लोमेरुलस होता है ना अपना नेफ्रॉन का ना, वहाँ पे अपना क्या सिचुएटेड होता है? एक स्पेशल ऑर्गन जिसे अपन बोलते हैं JG Apparatus, ठीक है। इतना अपने को समझ में आ गया। तो इसका कुछ स्ट्रक्चर होता है यार, ठीक है। जो अपना JG Apparatus है ना, तो इसका स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। तो स्ट्रक्चर कैसे फॉर्म होता है, उसके लिए तीन चीज़ें अपने को ज़रूरी होती हैं, ठीक है। पहला होता है macula densa, ठीक है। दूसरा होता है extra glomerular messengial cells, ठीक है। और जो थर्ड होता है वो होता है अपना juxtaglomerular cells. तीन चीज़ें अपने को पता चल गई कि इन तीनों चीज़ों से मिलकर क्या बनने वाला है अपना JG Apparatus, ठीक है। इतना अपने को पता है। आगे देखते हैं इन तीनों के बारे में अपन सेपरेट बात कर लेते हैं। macula densa क्या होता है, पहले देखते हैं macula densa क्या होता है। End portion of thick ascending segment, ठीक है। जो थिक असेंडिंग सेगमेंट था अपना लूप ऑफ हेनलेस का ना, ठीक है, उसका एंड पोर्शन, ठीक है, before it's open in DCT, उसके डीसीटी में ओपन होने से जस्ट पहले, ठीक है, ये क्या होता है अपना macula densa होता है। Situated between afferent and efferent arterioles of same nephron. अगर मैं एक नेफ्रॉन की बात करता हूँ यहाँ पे, ये अपना नेफ्रॉन हो गया, ठीक है। तो इसी नेफ्रॉन की यहाँ पे जो आर्टरी, मतलब कि जो आफरेंट एंड इफरेंट आर्ट्रियोल्स होंगे ना, उन्हीं के करस्पॉन्ड रहेगा ये, मतलब इनके बीच में ही रहेगा ये, ठीक है। तो ये अपने को बात समझ में आ गई। आगे चलते हैं। Macula densa very close to afferent arteriole. जो आफरेंट आर्ट्रियोल्स होती हैं उनके काफ़ी क्लोज होता है अपना macula densa, ठीक है। आफरेंट आर्ट्रियोल्स कौन सी होती हैं? जो अपने रीनल कैप्सूल था, ठीक है, जो अपने ग्लोमेरुलस पढ़ा था, तो उसमें जो ब्लड लेके आता था ना, वो वाली अपनी कौन सी होती थी? आफरेंट, ठीक है। अपन ने लाल से याद करी थी, एल ए से, ठीक है। आगे देखते हैं अपन, form by tight packed cuboidal epithelial cells, जिसका फॉर्मेशन होता है ना macula का डेंसा का, तो macula densa का फॉर्मेशन होने के लिए वहाँ पे एक स्पेशलाइज सेल होते हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियल सेल्स, ठीक है। क्यूबॉइडल होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये thick ascending segment of loop of Henle's के जो एंड पोर्शन होता है वहाँ पे होता है, और जो थिक पोर्शन होता है ना असेंडिंग का, अपना असेंडिंग लिम्ब का, वो भी अपना क्यूबॉइडल एपिथेलियल सेल से बना होता है, ठीक है।
अब बात करते हैं second extra glomerular mesangial cells. तो ये क्या करते हैं, इनको भी देख लेते हैं। Situated in the triangular region, एक ट्रायंगुलर रीजन में सिचुएट होते हैं, ठीक है। एज कॉल्ड, इनको अपन और क्या क्या बोल सकते हैं, एग्रेन्युलर सेल्स भी बोलते हैं। और अब आगे बात करते हैं अपन इसके बारे में, तो अब ट्रायंगुलर रीजन अपने को पता है ट्रायंगुलर रीजन के बीच में होता है। तो कुछ इस प्रकार से यार ये ट्रायंगुलर रीजन है, इसके बीच में स्टार शेप के जो आपको दिख रहे हैं ये हो गए अपने एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, ठीक है। अब क्या होता है, इसकी एक साइड तो होती है अपनी इफ्रेंट आर्ट्रियोल और आफ्रेंट आर्ट्रियोल दूसरी साइड, और जो कि आफ्रेंट आर्ट्रियोल होती है वो अपनी क्लोज टू किसकी रहती है, macula densa के, ठीक है। तो ऊपर क्या होता है अपना macula densa, ठीक है, जो ये वाली आपको साइड दिख रही है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में काफ़ी क्लोज होते हैं, ये दोनों थोड़े दूर होते हैं रिलेटिवली, जो अपन ऊपर देख के आए हैं यहाँ पे। अब चलते हैं अपन आगे, तो यहाँ पे देखिए जो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से यहाँ पे अरेंज करके रखा है यार, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, दिस इज अ क्या, macula densa, ठीक है। macula densa किसके ज़्यादा पास में दिख रहा है, ये वाला है अपना आफ्रेंट आर्ट्रियोल, ठीक है, इसके पास में ज़्यादा है, ठीक है। और आफ्रेंट आर्ट्रियोल के जस्ट नीचे आपको दिख रहा होगा juxtaglomerular apparatus, अब वो सेल्स, ठीक है, juxtaglomerular cells जो अपन आगे अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है, ये दिख रहा होगा। अब क्या होता है यहाँ पे, इस साइड होती है अपनी इफ्रेंट आर्ट्रियोल जो यहाँ पे दिख रही होगी आपको, यहाँ से ब्लड बाहर जाता है, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पे, यही तीनों मिलके एक ट्रायंगुलर एरिया का फॉर्मेशन कर रहे हैं, और उसी के अंदर जो सेल्स हैं जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, वो ही क्या है अपने यहाँ पे एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, ठीक है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और बता देता हूँ यार मैं कि आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपना कि यहाँ पे देखो अभी अंदर वाला पोर्शन देखते हैं अपन, ठीक है, ग्लोमेरुलस का। तो अब यहाँ पे अंदर वाला पोर्शन देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे कैपिलरीज आपको दिख रही हैं, लेकिन इन कैपिलरीज के बीच में आपको और भी सेल्स दिख रहे हैं, ये वाले पर्पल कलर के, ठीक है, ये होते हैं अपने ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, ठीक है, ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, ठीक है। इतना अपने को समझ आ गया। ऊपर थे कौन से अपने एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, क्योंकि वो बाहर थे किससे, ग्लोमेरुलर से, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, अपने अंदर है, इसलिए इनको अपन क्या बोलेंगे, ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार अब अपन, ठीक है, जो अपने ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स होते हैं, एक्स्ट्रा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर की, यहाँ पे ग्लोमेरुलर की बात कर रहा हूँ। तो इनका कुछ काम होता है यार, ठीक है। क्या काम होता है अपने, ही पहली बात तो अपने प्रेजेंट होते हैं किसमें, ग्लोमेरुलर में, ठीक है। सेकंड क्या होता है, support the glomerular capillary loop, जो मतलब अपनी कैपिलरीज को वहाँ पे लूप बनना बन रहा था ना ग्लोमेरुलस में, ठीक है, तो उन लूप्स को क्या है सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं और करते हैं ये रेगुलेट्स करते हैं अपने जीएफआर को, ठीक है। कैसे करते हैं कि यार ये जो सेल्स होते हैं ना, ये क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रॉपर्टी होती है इनके पास। तो क्या होता है, ऐसे मान चलो ये सेल है, ठीक है, अब क्या होगा, ये अगर कॉन्ट्रैक्ट कर गया तो कॉन्ट्रैक्ट करके यहाँ सिकुड़ जाएगा। तो इस वजह से जो कैपिलरीज होती हैं ना, उनकी साइज भी क्या डिक्रीज होगी, मतलब कि वो भी सिकुड़ जाएंगी इस कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। तो क्या होगा, इससे ब्लड फ्लो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या जीएफआर वगैरह अल्टर हो जाता है। इनकी फैगोसाइटिक प्रॉपर्टी भी होती है, ठीक है। ये कुछ चीज़ सीक्रेट भी करते हैं, जैसे ग्लोमेरुलर इंटरस्टिशियल मैट्रिक्स, ठीक है, सेकंड प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ठीक है, और थर्ड साइटोकाइन्स, ठीक है। ये तीन चीज़ें सीक्रेट्स भी करते हैं अपने ग्लोमेरुलर, ठीक है, मेसेंजियल सेल्स। आगे बात करते हैं अपन, ठीक है। अब पढ़ते हैं अपन क्या, juxtaglomerular cells, ठीक है। juxtaglomerular cells जो मैंने आपको यहाँ बताए थे, यहाँ पे ये दिख रहे होंगे, ठीक है, इनके बारे में पढ़ते हैं ये क्या होते हैं। तो specialize smooth muscle cells situated in the wall of afferent arteriole. ये आफरेंट आर्ट्रियोल जो होती है उसकी वॉल पे सिचुएटेड होते हैं, जो कि स्मूथ मसल्स के सेल होते हैं, ठीक है, just before entering Bowman's capsule. अब आपको यहाँ पे और समझाता हूँ मैं, ठीक है। अपना यहाँ पे ये पूरा पूरा बोमन्स कैप्सूल है। तो अब देखो यहाँ पे ये तो यहाँ से एंटर कर रही है अपनी, ठीक है। इसकी एंट्री से जस्ट पहले अपने को मिलते हैं कौन से, juxtaglomerular cells, ठीक है, जो कि अपने आफरेंट आर्ट्रियोल की स्मूथ मसल्स से बने हुए होते हैं, ये अपने को पता है। क्या होते हैं, smooth muscle cells mostly present, मतलब ये प्रेजेंट कहाँ पे होंगे, जो ट्यूनिका मीडिया और ट्यूनिका एडवेंटिशिया होती है, इन दोनों में मिलेंगे अपने को कौन से मसल्स के सेल्स, स्मूथ मसल्स के सेल्स, जो कि juxtaglomerular cells होते हैं ना, ये स्मूथ मसल सेल्स होते हैं, तो अपने को मिलेंगे tunica media and tunica adventitia of afferent arterioles, ठीक है। आगे बात करते हैं, इनको अपन ऑल्सो कॉल्ड, ठीक है, ग्रेन्युलर सेल्स, इनको अपन ग्रेन्युलर सेल्स ही बोलते हैं, मतलब सीक्रेटरी ग्रेन्यूल्स, ठीक है, मतलब जो कि सीक्रेट करते हो कई चीज़, ठीक है। आगे बात करते हैं अपन अब इसके बारे में और, ठीक है। अब देखते हैं अपन ने स्ट्रक्चर देख लिया, तीन चीज़ों से मिलके बन रहा है यार, ठीक है। पहला क्या था, पहला था अपना macula densa, सेकंड अपना क्या था extra glomerular messengial cells, और थर्ड क्या था अपना, थर्ड थे अपने ग्लोमेरुलर सेल्स, ठीक है। ये तीन चीज़ अपन ने यहाँ पे देख ली, ठीक है। अब देखते हैं अपन यहाँ पे और आगे चलते हैं अब इसके फंक्शंस के ऊपर, ठीक है। फंक्शंस क्या होता है अपना JG Apparatus का, तो इनके फंक्शंस में पहला फंक्शन होता है इसका सीक्रेशन ऑफ हार्मोन्स। क्या करवाते हैं जो JG Apparatus होता है ये बहुत सारे हार्मोन सीक्रेट करता है, इसमें पहला होता है रेनिन और दूसरा होता है प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ठीक है। तो यार रेनिन की बात करते हैं अपन, तो रेनिन क्या होता है अपना, रेनिन एक हार्मोन है, ठीक है, जो कि पेप्टाइड हार्मोन है और इसमें 340 अमीनो एसिड्स होते हैं, 340 अमीनो एसिड्स होते हैं, ठीक है। इतना अपने को समझ आ गया। और देखते हैं juxtaglomerular cell secretes renin. तो juxtaglomerular cells थे, ठीक है, juxtaglomerular cells जो कि आफरेंट आर्टिकल पे पाए जा रहे थे, ठीक, तो वो क्या कर रहे थे, अपने सीक्रेट करवा रहे हैं रेनिन को, ठीक है, अपने को इतना पता चल गया।
आगे चलते हैं, अलॉन्ग विथ एंजियोटेंसिन, ठीक है, एंजियोटेंसिन आपने सुन रखा होगा, ठीक है। Along with angiotensin renins form renin angiotensin system. क्या होता है, जब रेनिन प्लस एंजियोटेंसिन मिल जाता है तो वहाँ पे एक सिस्टम का फॉर्मेशन होता है, जिसे अपन रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम बोलते हैं। ये सिस्टम अपने को काम आता है बीपी को मेंटेन करने के लिए। इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं, उस सेपरेट वीडियो में आपको ये चीज़ बता दूंगा अच्छे से, इस क्योंकि इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो अब क्या होता है, secretion of renin stimulated by, जो रेनिन का सीक्रेशन था वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड करेगा कि यार वो उस सीक्रेशन को स्टिमुलेट कर दें, ठीक है। पहला, fall in arterial blood pressure, जो आर्टरी में ब्लड प्रेशर होता है अगर वो कम हो जाए। Second, decrease in extra cellular volume, मतलब एक्स्ट्रा सेलुलर वॉल्यूम मतलब जो आपके सेल्स के बाहर हो, जैसे कि आपका ब्लड, ठीक है, अगर वहाँ पे ब्लड का वॉल्यूम कम होता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका सीक्रेशन ऑफ रेनिन स्टिमुलेट हो जाएगा। Third point, increase the sympathetic activity, जो सिंपैथेटिक एक्टिविटी होती है वो प्रमोट करती है सीक्रेशन ऑफ रेनिन को। Decrease load of sodium and chloride in macula densa, ठीक है, तो यार इसकी वजह से भी अपने को यहाँ पे रेनिन का सीक्रेशन इंक्रीज हो जाता है। और जो यहाँ पे फोर्थ पॉइंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, ठीक है, इसके लिए एक फीडबैक सिस्टम होता है, ठीक है, उस फीडबैक सिस्टम को मैं आपको आगे बताऊंगा जब जीएफआर वगैरह पढ़ाऊंगा उसके फैक्टर्स, ठीक है। आगे देखते हैं सेकंड क्या था अपना, प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो प्रोस्टाग्लैंडिन्स भी ये सीक्रेट कर रहा था। तो क्या होता है, जो एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर messengial cells होते हैं वो सीक्रेट्स करवाते हैं अपने प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ठीक है, इतना अपने को पता है। और जो इंटरस्टिशियल इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं अपने मेडुला की, ठीक है, तो वो क्या करते हैं यार, वो भी क्या सीक्रेट करवाते हैं अपने प्रोस्टाग्लैंडिन्स। यहाँ पे एक तो एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर messengial cells ने करवा दिए, ठीक है, और जो इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं ना मेडुला के, वो भी प्रोस्टाग्लैंडिन्स को सीक्रेट्स करवाते हैं। इतनी बात अपने को समझ आ गई। आगे और देख लेते हैं इसके function. Secretion of other substance, और भी सब्सटेंस है जिसको अपना ए जे जी अपरेटस सीक्रेट करवाता है, ठीक है। जो अपना एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर messengial cells होते हैं वो क्या क्या सीक्रेट करते हैं और साइटोकाइंस करते हैं, ठीक है, जैसे कि interleukin two, tumour necrosis factor, ठीक है, इनको आपको याद कर लेना है। जो अपना macula densa होता है वो अपना रिलीज करवाता है थ्रोम्बोक्सिन ए टू, ठीक है, इतना अपने को पता है। Regulation of glomerular blood flow and GFR, इसको भी मेंटेन कौन करवाता है यार, अपना अपना करवाता है जेजी अपरेटस। कैसे, जो macula densa होता है यार, ठीक है, macula densa होता है तो वहाँ पे एक सिस्टम चलता है, ठीक है, ट्यूबुलो ग्लोमेरुलर फीडबैक, ठीक है। इस फीडबैक के थ्रू जो अपना ग्लोमेरुलस ब्लड फ्लो था, ठीक है, और जो जीएफआर था, वो दोनों के दोनों मेंटेन होते हैं। और इस फीडबैक को ना मैं आपको फर्दर आगे बताऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्या होता है क्या नहीं होता है इसमें। तो इतना ही था अपना इसमें जे जी अपरेटस में, तो आप इसको याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। और जो डायग्राम्स थे तो आपको बना के आने हैं ना, अगर अगर आपको ऐसा आता है, ठीक है, एग्जाम में, लिखने को तो डायग्राम भी बनाने, फ्लो चार्ट्स हैं, फ्लो चार्ट्स का भी यूज़ करना है, क्योंकि physiology में जो मार्क्स मिलते हैं ना वो यार थ्योरी या रामायण जैसा आप लिख दोगे तो उससे नहीं मिलते हैं, वहाँ पे आपको फ्लो चार्ट्स यूज़ करने पड़ेंगे। सारे के सारे जो आपके नोट्स हैं ना और जो आप वहाँ पे आंसर लिखोगे वो सारे के सारे आपको पॉइंट्स बना के पॉइंट्स में लिखने हैं। ऐसा नहीं कि आप लिखते जा रहे हो पैराग्राफ पैराग्राफ पैराग्राफ, तो वहाँ पे कोई नहीं पढ़ने बैठा, तो वहाँ पे आप पॉइंट्स में लिखिए जो भी लिखना है, ठीक है। मैंने सारे नोट्स आपको पॉइंट वाइज दे रखे हैं, तो आप इनसे पढ़ेंगे तो आपकी यार जेन्युइनली काफ़ी हेल्प होने वाली है। और बाकी अच्छे से मेहनत करिए यार। Thank you for watching and keep learning.